हेलो दोस्तों, दोस्तों मैं हूँ आकिल बारिसकर और आप देख रहे हैं AT Creative Channel दोस्तों आज किस वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं आपको कि यह जो है एक्वाडर्ट का कीट है, और ओ फिल्टर कीट हमने घर पे बनाया है इसको कैसे बना, इसका वीडियो आपको एंदर मिल जाएगा लिकिन यह जो है, आरो फिल्टर का जो कीट है, हमने इसको कीट को लगा दिया था सर्वीस कीट बोलते हैं इसको, लगबग 1399 रुपेगा आता है एक्वाडर्ट का कीट है, आपको Amazon से बड़ी आसान से मिल जाएगा इसकी भी लिंक हम डिस्क्रिशन में दे देंगे लिकिन आज की जो हम बात कर रहे हैं कि इस कीट को हम लगाया हुए लगबग एक साल से उपर हो चुका है क्योंकि आप देख सकते हैं कि पहला जो हुड़े वे हैं हमने इसका जो है एक साल पहले डाला था कि ये जो कीट है हमने इस्ट्रॉल करके आपको दिखाया था लगबग आज एक साल मान के चल रहो कि आज एक साल के बाद इसका क्या मतलब कैसे बेनिफिट चल रहा है कैसे चल रहा है उसके बारे में बताऊंगा देखिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि इस पूरे आरो फिल्टर कीट को जो एक साल पूरे हो चुके हैं तो इसका जो इसके अंदर कीट के अंदर मिलता क्या क्या है वो आपको सबसे पहले बता देता हूँ देखिए सबसे पहले आपको यह मिल जाता है सेडिमेंट फिल्टर यह वाला फिर मिल जाता है प्री कारवन फिल्टर यह वाला फिर मिल जाता है पोस्ट कारवन फिल्टर यह वाला उसके बाद मिल जाता है यह फ्लो वाला ठीक है यह लोग गेरा कुछ बोलते हैं यह वाला फिर सबसे जो important part होता है इस filter का क्योंकि गंदा पानी और जो साफ पानी होता है वो इसे में विसे बनता है इसको बोलता है membrane सबसे important part main part और बहुत महंगा आता है इसे की केमत सबसे ज़्यादा होती है इनकी केमत बहुत कम होती है लेकिन सबसे जो महंगा पार डाता है यह वाला तो यह यह था membrane तो membrane पूरे body की साथ मिल जाता है इसके अंदर का membrane और उपर की body दोनों भी मिल जाता है देखिए यहां से पहले हमारी टूटी वाला जो पानी है वो यहां से चाला जाता है और यहां से दो pipe इसके अंदर output होते है एक गंदा वाला पानी होता है और एक साफ पानी होता है तो यह नहीं इसके अंदर मिलता यह वाला मिल जाता है यह आता है mineral cartridge जो कि यह filter क्या करता है कि इसके अंदर के जो है minerals को भी निकाल देता है जो कि हमारे शरीर को आवशकता होती है तो उसको add करने के लिए यह चीज भी जरूरी है ठीक है और उसके बाद मिल जाता यूफ मेंब्रेन और सबसे important चीज मिल जाता है TDS मिटर देखिए अब यह गंदा हो चुका है बहुत दिन हो इसको यूज नहीं किया है आज यूज करेंगे कि यह एक साल के बाद यह कैसे चल रहा है ठीक है तो यह सारी जो किट मंगाते हैं ना इकवाड़ का इसके अंदर सब कुछ मिल जाएगा आपको बाहर से आपको कुछ भी लानी की जरूरत नहीं है ओ जो पुराना वाला जो चीज है वो निकाल दो और उसको इंस्टालेशन कर दो इसके अंदर सब कुछ मिलेगा पाइप मिलेगा इसके पा आराम से चल जाता है सबसे जो गंदा पानी वो हमारी घर का यह जो सबसे पहले हम देखें कि एक साल के बाद भी ठीक से काम कर रहा है का नहीं है यह हमारा टीडेस मिटर मेरे पास अगर तीन हाथ होते तो अच्छा होता क्योंकि एक हाथ से मैं कैमेरा पकल लेता है जाने द सब्सक्राइब कर लेता हूं यह हमने ऑन किया अन होई कैने यह ओन हो चुका है जरुजरु आ चुका है यहां पर तो चलिए इस सारे फिल्टर का जो पानी होता है वो इस टंकी के अंदर जमा होता है अगर आपको एकिन नहीं हो रहा तो आप देख लो अब यहां तक पानी है यह वाला जो पानी है आप देख सकते हो यह पानी है यहां तक चलिए थोड़ा सा पानी हम इसके अंदर डाल देत पहला जो पानी है थोड़ा सा फेक देते हैं फिर आप पानी ले देते हैं इसकी रिडिंग ले देते हम ठीक है इसकी रिडिंग कितने आ रही हम देख लेते आप देख सकते हैं यहां पर जो आकड़ा है उसके उपन उट कर लीजिए 92 का आकड़ा है देखिए 92 दिखा रहा है आप देख सकते हैं यहां पर कोई गुना मतलब मल्टिप्लाइब वगरा कुछ भी नहीं इसके अंदर नाइन्टी टू दिखा रहा है चलिए आप यह तो हमने पानी देख लिया फिल्टर का कितना टीडिस दिखा था वह देख लिया 92 दिखा रहा था अब जो टोटी का पा यह जो है हमारे बोरवेल का पानी है बोरवेल का इसको भी भर लेते एक बार फैंग देते अब यह जो पानी है आपनी जामा कर लिया है और इसके अंदर यह वाला जो मेटर है हम उसको डाल देते हैं यह देखिए थोड़ा सा रोशनी में लेके आता हूं यह देखिए 942 देखा रहा है कितना 942 अब आपको समझ सकते हो कि 942 का सिर्फ यह कर देता है तो इतना जो टीडे से यह कम कर देता य है यह एकवाड़ेट वाला ठीक है 92 कर देता है इसका देखिए यह आकड़ा कितना है यतना है कि यह लगबक 942 और उसका कर देथा है 92 शिर्फ के असपास यह समझ लो ठीके और मिसकी अंदर function का क्या क्या कहने temperature का है on isa कहा रहे यह temperature का हमदेख लेए temperature को दिखा रहा है 296 का क्या रहे मेरे मतलब इतना कुछ नहीं पता लेकिन यह देख हैं इसी कुछ दिखा रहा है तो यह है prend यह 943-22 के असपस देखा रहा है बस और कुछ देखना नहीं तो आप देख सकते हो कि यह जो है 900-22 टीडिक्स का जो पानी है इसको यह सिर्फ 92 टीडिक्स का कर देता है तो इतना जो है इतना गंदा पानी है कि पूछो मत एकदम खारा फानी लगता है प्राब्लेम्स होती है जो यह जो किट है एकदम पैसा वसूल है इसमें सबसे इंपोर्टन यह चीज है कि इसके अंदर मिनरल कार्टेज आते हैं क्योंकि दोस्तों फिल्टर जो होता है यह वाला चीज अच्छा है कि यह साफ पानी देता है लेकिन उतना है हमारी शरीर के लिए गहतक है वह इस ल पूरी तरह से मैगनेज वगएर आपकी सेवी को जो भी लगता है वह सारी चीजें इसके अंदर दे जाते हैं तो आप यह फिल्टर एकदम टका टक चल रहा है मैं आपको चालो करके दिखा था हूँ यह दिखे चलो हो गया यह दिखे पानी आ रहा है यह गंदा पानी है और साफ पानी जो है अभी यह फ्लेश कर आटो फ्लेश है इसको लगाया हो तो आटो फ्लेश के बाद यह इधर साफ पानी देने लगेगा तो यहां पानी जो है निकलेगा देर लगेगी थोड़ी सी लेकिन आएगा ज़रू ठीक है पानी बहुत गंदा है इसलिए यह देखे यह देखे इस तरह यह आता रहता है पहले थोड़ा से जादा आता था अभी थोड़ा से कम आ रहा है क्योंकि पानी उतना खराब है तो पूछो मत ठीक है तो अब लगवग यह अब कितने दिन चलेगा पता नहीं हम देखेंगे इसको अगर आपको इस किट को खरिद ना है त कि यह अभी एक साल के बाद कैसे चल रहा है इसलिए हमने वीडियो बना दिया ठीक है तो सब्सक्राइब करना लाइक करदाना शेयर करदाना और कितने दिन चलेगा उसका जरूर हम वीडियो बनाते रहेंगे इसका आगे ताकि आपको मतलब एक अच्छा फिल्टर का जो सर करी मिल जाइग